हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्वाध्याय Academy पर। आज है तेरह मई और मैं लेकर आया हूँ तेरह मई के Important current affairs के क्वेश्चंस। तो आज के वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को अंत तक देखें। आज के वीडियो की पीडीएफ फाइल आप हमारे टेलीग्राम चैनल और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। प्रिंस हैरी और मेगन मॉर्कल के जीवन पर लिखी गई पहली बायोपिक कब प्रकाशित की गई की जाएगी? तो ये जो पुस्तक है ये अगस्त दो हज़ार बीस में प्रकाशित की जाएगी और ये जो पुस्तक है इसका नाम है Finding Freedom, Harry and Meghan and the Making of a Modern Royal Family. इस बायोपिक को दो शाही पत्रकारों ओमी स्कॉबी और कैरोलिन डूरेंट द्वारा लिखा गया है। इस पुस्तक को जारी करने का जो उद्देश्य है एक ऐसे दंपत्ति के व्यक्तित्व को चित्रित करना है जो अपने मानवीय और धर्मार्थ कार्यों के माध्यम से दुनिया भर में कई लोगों को प्रेरित करते हैं, लेकिन उन्हें अक्सर गलत तरीके से दिखाया जाता है। इस पुस्तक में उस दंपत्ति के जीवन के बारे में बताया गया है जिन्होंने अप्रैल दो हज़ार बीस में अमेरिका में बसने के लिए शाही परिवार से नाता तोड़ लिया था। यह पुस्तक उनके रोमांस के अनसुलझे अनसुलझे पहलुओं और बकिंघम पैलेस में उनके अलग होने के निर्णय के बारे में एक झलक है। अगला क्वेश्चन है, प्राणवायु कार्यक्रम किस का शुभारंभ किसने किया है? तो बेंगलुरु की जो महानगर पालिका है इसने प्राणवायु नामक एक कार्यक्रम की शुरुआत की है और यह जो कार्यक्रम है ये नगर निगम द्वारा बेंगलुरु वासियों के श्वसन स्वास्थ्य की जांच कराने की आवश्यकताओं के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए किया गया है। इसके माध्यम से जो है लोग सेल्फ टेस्ट कर और वायरस के संक्रमण के बारे में पुष्टि कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डे होने के लिए स्काईट्रैक्स पुरस्कार किसने जीता है? तो बेंगलुरु के कैंपगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे ने भारत और मध्य एशिया का सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डे होने के लिए इस साल का स्काईट्रैक्स पुरस्कार जीत लिया है। बात करें हम बेंगलुरु की, तो बेंगलुरु कर्नाटक राज्य में स्थित है और कर्नाटक के राज्यपाल हैं वजुभाई बाला और कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं श्री बी एस येदियुरप्पा। अगला क्वेश्चन है, दीपा मलिक ने संन्यास लेने की घोषणा की है, वे किस खेल से संबंधित हैं? तो दीपा मलिक एक पैरा एथलीट हैं और ये शॉट पुट की खिलाड़ी रही हैं। इन्होंने हाल ही में संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। इन्होंने संन्यास की घोषणा भारतीय पैरा ओलंपिक समिति में पद पदाधिकारी के रूप में अपनी सेवाएं देने के लिए घोषणा के लिए इस पद से संन्यास लेने की घोषणा की है, क्योंकि कोई भी खिलाड़ी जो है वो एक सक्रिय एथलीट रहते हुए किसी आधिकारिक पद पर नियुक्त नहीं किया जा सकता है। बात करें हम दीपा मलिक की, तो इन्होंने पैरा ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला होने के साथ साथ अपने शानदार करियर के दौरान कुल अट्ठावन राष्ट्रीय और तेईस अंतर्राष्ट्रीय पदक जीतने वाली पैरा एथलीट है।
भारतीय पैरा ओलंपिक समिति की स्थापना जो है उन्नीस सौ बानवे में हुई थी और भारतीय पैरालंपिक समिति के महासचिव हैं गुरु शरण सिंह। अगला क्वेश्चन है, किसने चैंपियन पोर्टल लॉन्च किया है? तो हमारे जो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय है इसके द्वारा हाल ही में चैंपियन पोर्टल एक का शुभारंभ किया गया है। यह प्रौद्योगिकी आधारित एक नियंत्रित कक्ष सह प्रबंधन सूचना प्रणाली है। इस पोर्टल पर एम एस एम ई मंत्रालय से जुड़ी समस्त जानकारियां एक साथ एक स्थान पर उपलब्ध कराई जाएंगी। बात करें केंद्रीय सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्री की, तो वर्तमान में नितिन जयराम गडकरी जो हैं हमारे केंद्रीय सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रुपया अमेरिकी डॉलर वायदा एवं विकल्प अनुबंधों को किसने लॉन्च किया है? तो अभी हमारी वर्तमान की जो केंद्रीय वित्त और कॉरपोरेट मामलों की मंत्री हैं निर्मला सीतारमण, उनके द्वारा अंतर्राष्ट्रीय एक्सचेंजों पर भारतीय रुपया अमेरिकी डॉलर वायदा एवं विकल्प अनुबंध को लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर स्वस्थ वायु किसने विकसित किया है? तो बेंगलुरु स्थित C S I R N A L अर्थात राष्ट्रीय एरोस्पेस प्रयोगशाला द्वारा कोविड नाइन्टीन मरीजों के इलाज के लिए एक गैर इन्वेसिव बाईपेप वेंटिलेटर स्वस्थ वायु विकसित किया है। गैर इन्वेसिव की अनूठी विशेषता वाला यह स्वस्थ वायु बाईपेप वेंटिलेटर वायरस फैलने के खतरे को कम करने में मदद करेगा। इस वेंटिलेटर को बिना किसी विशेष नर्सिंग संचालन के साथ साथ बहुत सरल, लागत प्रभावी, कॉम्पैक्ट और अधिकांश स्वदेशी उपकरणों के साथ बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, ओडिशा विश्वविद्यालय हेल्पलाइन सेवा भरोसा किसने लॉन्च किया है? तो अभी हमारे वर्तमान के केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय हेल्पलाइन भरोसा का शुभारंभ किया है। यह जो हेल्पलाइन है ये कोविड नाइन्टीन महामारी संकट के दौरान छात्र समुदायों को होने वाली परेशानियों को दूर करने के उद्देश्य से शुरू की गई है। इस हेल्पलाइन के माध्यम से ओडिशा के सभी विश्वविद्यालय के छात्रों को संज्ञानात्मक भावनात्मक पुनर्वास सेवाएं प्रदान की जाएंगी। बात करें ओडिशा की तो ओडिशा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और राज्यपाल हैं गणेशी लाल। अगला क्वेश्चन है, किसने नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो इंदु शेखर चतुर्वेदी ने नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के सचिव का पदभार संभाला है। उनकी नियुक्ति आनंद कुमार के स्थान पर की गई है, जिन्हें संस्कृति मंत्रालय के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। बात करें इंदु शेखर चतुर्वेदी की तो ये है इंदु शेखर चतुर्वेदी और ये उन्नीस सौ सतासी बैच के आई ए एस अधिकारी हैं। ये झारखंड कैडर के अधिकारी हैं। इससे पहले वह झारखंड सरकार के पर्यावरण और वन मंत्रालय के जलवायु परिवर्तन विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव और जलवायु परिवर्तन विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव के रूप में कार्य कर चुके हैं।
बात करें नवीन एवं नवीकरणीय मंत्रालय के राज्य मंत्री की, तो वह हैं राजकुमार सिंह। अगला क्वेश्चन है, किसने भारत की पहली एंटीबॉडी टेस्ट किट एलिजा विकसित की है? तो हाल ही में पुणे के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी अर्थात एन आई वी पुणे ने भारत की पहली स्वदेशी एंटीबॉडी टेस्ट किट एलिजा को सफलतापूर्वक विकसित कर लिया है। यह एंटीबॉडी टेस्ट किट जो है ये सार्स कोव टू संक्रमण के संपर्क में आने वाली आबादी के अनुपात की निगरानी में मदद करने के अलावा कोविड नाइन्टीन का मुकाबला करने में भी मददगार साबित होगी। इसके अलावा आई सी एम आर ने एलिजा टेस्टिंग किट का बड़े पैमाने पर उत्पादन करने के लिए जायडस कैडिला के साथ एक करार भी किया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राजा रंगप्पा नाइक का निधन हो गया है, वे कौन थे? तो पूर्व लोकसभा सांसद और राजनेता और जनता दल के वरिष्ठ नेता राजा रंगप्पा नाइक का निधन हो गया है। ये एक राजनेता थे। वह उन्नीस सौ छियानवे में लोकसभा के लिए चुने गए थे। उन्होंने संसद में कर्नाटक राज्य की रायचूर लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया था। अगला ये है रंगप राजा रंगप्पा नायक, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने अपनी सड़क का नाम बदलकर टैगोर स्ट्रीट किया है? तो इजराइल ने आठ मई को एक सौ उनसठवीं जयंती पूरी करने वाले प्रसिद्ध भारतीय कवि रविंद्रनाथ टैगोर को श्रद्धांजलि देने के लिए तेल अवीव की एक सड़क का नाम उनके नाम पर रखने का फैसला किया है। इजराइल ने रविंद्रनाथ टैगोर की जयंती के अवसर पर इस सड़क का नाम टैगोर स्ट्रीट दिया है। बात करें टैगोर की, तो इन्होंने अपनी कविताएं, उपन्यास, कहानियां और नाटक बंगाली में लिखे हैं और उन्नीस सौ तेरह में साहित्य में प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र भारतीय हैं। बात करें इजराइल की, तो इजराइल की राजधानी है यरूशलेम। इजराइल के प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू और यहाँ की मुद्रा है इजरायली सेकेल। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रॉक एंड रोल के जनक लिटिल रिचर्ड का निधन हो गया है, वे कौन थे? तो रॉक एंड रोल के जनक लिटिल रिचर्ड का निधन हो गया है, जिनका पूरा नाम रिचर्ड बेन पेनिमा है और ये उन्नीस सौ छियासी में rock and roll hall of fame में पहले समूह में शामिल किया गया था। ये एक प्रतिष्ठित गायक हैं और साथ ही इन्होंने उन्नीस सौ तिरानवे में रिकॉर्डिंग अकादमी के से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। ये हैं रिचर्ड बेन पेनिमा, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने शुरू की एफ I R आपके द्वार योजना? तो मध्य प्रदेश सरकार ने भोपाल में देश में अपनी तरह की पहली एफ I R आपके द्वार योजना का शुभारंभ किया है। एफ I R आपके द्वार योजना को ग्यारह मंडल मुख्यालयों के तेईस पुलिस स्टेशनों में पायलट परियोजना के तौर पर शुरू किया गया है, जिसमें एक शहरी और एक ग्रामीण पुलिस स्टेशन शामिल है। इस योजना के लिए डायल हंड्रेड वाहन ने एफ I R दर्ज करने के लिए हैंड हेड कांस्टेबल को प्रशिक्षित किया जाएगा। इसके जरिए सामान्य शिकायतों के लिए एफ I R मौके पर ही दर्ज की जाएगी, जबकि गंभीर शिकायतों के मामलों में वरिष्ठ अधिकारियों से परामर्श मांगा जाएगा। इसके अलावा राज्य सरकार ने इस अवसर पर एम्बुलेंस, पुलिस और अग्निशमन सेवाओं की तत्काल उपलब्धता की सुविधा के लिए helpline dial one one two भी शुरू किया है। बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश के अभी चौथी बार मुख्यमंत्री बने हैं श्री शिवराज सिंह चौहान। यहाँ के राज्यपाल हैं लालजी टंडन। और यहाँ अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया गया है? तो हाल ही में इंटरनेशनल नर्स डे अर्थात अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस हर साल बारह मई को दुनिया भर में मनाया जाता है। यह दिन जो है ये फ्लोरेंस नाइटिंगेल की जयंती के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। उन्हें lady with lady with the lamp के नाम से भी जाना जाता है। उन्हें मॉडर्न नर्सिंग का जनक भी कहा जाता है, जो एक ब्रिटिश समाज सुधारक और सांख्यिकीविद थी। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस दो हज़ार बीस की थीम की बात करें तो इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेज ने अपनी आधिकारिक website I C N dot C H पर nursing the world to health को वर्ष दो हज़ार बीस के लिए अपनी थीम प्रकाशित किया है। तो nursing the world to health जो है इस वर्ष की थीम है। कोविड नाइन्टीन महामारी से संबंधित है यह थीम जो है ये कोविड नाइन्टीन महामारी से संबंधित है। और इससे पहले विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वर्ष दो हज़ार बीस को नर्स और मिडवाइफ्स के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाने की घोषणा की थी। बात करें इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेस की, तो इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसकी स्थापना अठारह सौ निन्यानवे में हुई थी और इसके अभी वर्तमान में अध्यक्ष हैं एनेट कैनेडी। अगला क्वेश्चन है, ऑन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म किसने लॉन्च किया है? तो भारत की जो कार निर्माता कंपनी है महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड ने एंड टू एंड ऑनलाइन वाहन स्वामित्व समाधान उपलब्ध कराने हेतु ऑन ऑनलाइन नामक एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से क्या होगा कि महिंद्रा एंड महिंद्रा ने जो ऑन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म दिया है ये अपने ग्राहकों को वाहन की डिलीवरी का चयन में पारदर्शी, निर्बाध और संपर्क रहित अनुभव प्रदान करने के लिए इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है।
इस कम कंपनी इस ऑनलाइन वाहन स्वामित्व समाधान के माध्यम से अपने ग्राहकों को फाइनेंस, बीमा, विनिमय, एक्सेसरीज और महिंद्रा वाहन की खरीदी करने में सक्षम बनाती है। इस प्लेटफॉर्म के जरिए कोई भी ग्राहक अपने घर से बिना बाहर निकले चंद क्लिकों के करके चार सरल चरणों से किसी भी महिंद्रा वाहन का मालिक बन सकता है। कंपनी के पैन इंडिया नेटवर्क को बैंक एंड तकनीक और प्रक्रिया को एकजुट करने के लिए इस प्लेटफॉर्म के साथ जोड़ा गया है। बात करें महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड की, तो इसके प्रबंध निर्देशक और सी ई ओ हैं पवन गोयनका। ये था आज का current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यदि आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे शेयर और लाइक ज़रूर करें। आज की वीडियो की पी डी एफ फाइल आप हमारे टेलीग्राम चैनल और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you friends.